डियर स्टूडेंट्स, तो NMR में जो आज हम टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं वो रहेगा हमारा magnetic Equivalence, और इसके अलावा मैं एक और छोटा सा टॉपिक डिस्कस करूंगी, that is peak area. ये peak Area थोड़ा सा BSc fourth same में थोड़ा रह गया था मेरा अभी, तो वो भी मैं डिस्कस करूंगी। तो आज ये हम दो छोटे छोटे टॉपिक डिस्कस करने के बाद आज BSc fourth same का सिलेबस जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। फिर नेक्स्ट वीडियो में लाऊंगी वही जो हम MCQs करते हैं उसके लिए, और उसके बाद मैं MSc का सिलेबस जो है आगे कंटिन्यू करूँगी। तो मैं MSc के स्टूडेंट से भी रिक्वेस्ट करूँगी बेटा कि जो नेक्स्ट वीडियो आएगा आपका ये जो MCQs का, आप लोग भी उस वीडियोस को देखिएगा और क्वेश्चंस को सॉल्व कीजिएगा। उससे आपको ये रहेगा कि आपको अब तक कितनी NMR समझ में आई है, तो वो आपके लिए भी ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो आज हम जो टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं वो है magnetic Equivalence. इससे पहले बेटा मैं आपको हाँ एक चीज़ और बताना चाहिए, ये जो मैंने लास्ट वीडियो में थोड़ी सी मुझसे थोड़ी सी एक मिस्टेक हो गई थी, ये मैंने लास्ट वीडियो में आपको ये समझाने का ट्राई कर रही थी मैं, एक सेकंड में ज़रा ये पेन चेंज करती हूँ यहाँ पर, हाँ, कि हम यहाँ पर ना मैंने क्या करा था, ये वाला तो आपको समझा दिया था कि 180 डिग्री एंगल कैसे होता है, लेकिन इन दोनों में जो 60-60 डिग्री एंगल बताया था वो मैं थोड़ा सा गड़बड़ बता गई थी, तो मैं ज़रा उसको करेक्ट कर देती हूँ बेटा। कि देखो हम क्या कर रहे थे कि मैंने आपको न्यूमैन प्रोजेक्शन के थ्रू ये इसका स्ट्रक्चर बना के दिखाया था। देखो यहाँ पर एक ये कार्बन है जिसको हम फ्रंट कार्बन बोलेंगे, और ये पीछे की साइड है तो ये हम बैक कार्बन बोलेंगे। तो इसका अगर मैं बनाऊँ न्यूमैन प्रोजेक्शन तो फ्रंट कार्बन को हम इस तरह से दिखाते हैं डॉट से। तो इस डॉट पर अगर मैं स्ट्रक्चर बनाना चाहूँ तो देखो इस पर तीन जो इसके बॉन्ड हैं वो कौन कौन से होंगे। एक बॉन्ड तो ये जो रिंग से अटैच्ड है, दूसरा ये HB से अटैच्ड है और तीसरा ये X से अटैच्ड है। तो मैं इसी को यहाँ बना देती हूँ, ये X हो गया, यहाँ पर मैंने HB बना दिया और ये हमारा रिंग का पार्ट हो गया, तो मैंने इसको R लिख दिया। अब जो ये बैक कार्बन है, बैक कार्बन के तीन बॉन्ड कैसे बनेंगे, एक तो HA हो गया, एक इधर HY हो गया और एक यहाँ रिंग का पार्ट हो गया। तो फिर से मैं इसको यहाँ HA लिख दूंगी, ठीक, और यहाँ पर ये रिंग का पार्ट आ जाएगा और ये हो जाएगा Y। तो जो ये HA और HB के बीच का एंगल है, यहाँ पर ये 60 डिग्री का एंगल हो जाएगा। तो लास्ट वीडियो में मैंने थोड़ा सा गड़बड़ कर दिया था इसको जल्दी जल्दी के चक्कर में, तो आप इसको जरा फिर से चेक कर लीजिएगा। यहाँ पर ये बनेगा 60 डिग्री का एंगल, ठीक है। और अगर मैं इस थर्ड वाले में बात करूँ, यहाँ पर फ्रंट कार्बन ये हो जाएगा और बैक कार्बन ये हो जाएगा, ठीक है। अब मैं इसको फिर से, पिछली बार मैंने ना एक ही स्ट्रक्चर में तीनों बना दिए थे तो इसीलिए गड़बड़ हुई मुझसे। अब मैं फिर से इसको अलग ही बना देती हूँ। यहाँ पर फ्रंट कार्बन पे यहाँ देखेंगे आप ये R जुड़ा हुआ है, इधर की साइड ये HB है और नीचे की साइड तो X है ही, ठीक है। और बैक कार्बन पर ऊपर की साइड ये हमारा H है एक, ठीक, और इधर की साइड यहाँ HA आ जाएगा और इधर आ जाएगा ये रिंग का पार्ट। तो ये अब जो HA और HB का एंगल है ये भी हमारा 60 डिग्री एंगल होगा। वैसे तो ये सब कुछ मैं स्टीरियो केमिस्ट्री में पढ़ा ही चुकी हूँ आपको, लेकिन शायद आप भूल भी चुके होंगे, तो इसलिए मैंने दोबारा से पिछली बार बताने की कोशिश की थी कि आप इस तरह से इसका एंगल जो है यहाँ पर देख सकते हैं कि 60 डिग्री कैसे है। और जो ये H और X के बीच में एंगल होगा ये हमारा हमेशा 180 डिग्री होता है। जैसे ये R और इस HA के बीच में एंगल है वो 180 डिग्री होगा, जो बिल्कुल अपोजिट जाएंगे एक दूसरे से। ये R और ये HB, ये भी हमारा जो है 180 डिग्री एंगल होगा। बाकी सब जितने भी पास पास हैं एक दूसरे से उन सब का ये एंगल 60 डिग्री होता है, ठीक। तो ये तो बात रही पिछली बार की मेरी गलती की। अब हम टॉपिक को अपना डिस्कस करते हैं magnetic Equivalence, और ये भी काफ़ी अच्छा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ये MSc fourth sem वाले स्टूडेंट्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है। अच्छा, तो इसमें मैं फिर से एक बार कौन सा कलर लूँ, ये, ठीक। अच्छा, तो अब हम आपको लोगों को पता होगा मैंने केमिकल Equivalence भी आपसे डिस्कस किया था, जिसमें जब हमने नंबर ऑफ सिग्नल्स बताए थे। तो केमिकल Equivalence का मतलब होता है जब प्रोटॉन्स का केमिकल एनवायरनमेंट सेम होगा, यानी protons are chemically equivalent if they have the same chemical environment and thus the same chemical shift. तो अगर उनका केमिकल एनवायरनमेंट सेम होगा तो उनके केमिकल शिफ्ट की वैल्यू भी सेम होगी। तो हम ये कह सकते हैं कि केमिकल Equivalence का मतलब हुआ उनके केमिकल शिफ्ट की वैल्यू का सेम हो जाना। तो chemical equivalence arises from identical environments. और केमिकल Equivalence कैसे अराइज हुई थी, क्योंकि आइडेंटिकल एनवायरनमेंट्स, वही मतलब सेम एनवायरनमेंट हमें जो है देखने को मिला था। अब टू बी मैग्नेटिकली इक्विवेलेंट, अब ये मैग्नेटिकली इक्विवेलेंट होना क्या होता है, तो मैग्नेटिकली इक्विवेलेंट होने के लिए क्या होगा, nuclei that already are chemically equivalent, वो न्यूक्लियाई जो ऑलरेडी केमिकली इक्विवेलेंट होंगे तब हम देखेंगे कि वो मैग्नेटिकली इक्विवेलेंट है या नहीं है। तो पहले उनका केमिकली इक्विवेलेंट होना बहुत ज़रूरी है। तो nuclei that already are chemically equivalent must have the same coupling constant to any other nucleus in the molecule. तो जो भी हमारे केमिकली इक्विवेलेंट न्यूक्लियाई होंगे उनके कपलिंग कांस्टेंट की वैल्यू अगर सेम हुई दूसरे न्यूक्लियस के साथ जब वो कपलिंग करेंगे तो अगर उनका कपलिंग कांस्टेंट सेम होगा तब हम उन्हें कहेंगे मैग्नेटिकली इक्विवेलेंट है वो। तो देख लेते हैं, एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ लिया हुआ है आइसोप्रोपाइल ब्रोमाइड, ये स्ट्रक्चर यहाँ बना भी रखा है। तो 6 methyl protons in isopropyl bromide are both chemically and magnetically equivalent. तो जो हमारा मॉलिक्यूल यहाँ बन रखा है आइसोप्रोपाइल ब्रोमाइड का, तो ये आइसोप्रोपाइल ब्रोमाइड में जितने भी मतलब जो हमारे मिथाइल प्रोटॉन्स हैं वो मिथाइल प्रोटॉन्स हमारे जो हैं वो केमिकली इक्विवेलेंट भी हैं और वो हमारे मैग्नेटिकली इक्विवेलेंट भी हैं। अब वो कैसे हैं वही हम यहाँ पर देखेंगे। तो आइसोप्रोपाइल ब्रोमाइड जो है हमारा एक सिमेट्रिकल मॉलिक्यूल है। ये बात मैंने केमिकल Equivalence जब समझा था तब भी मैंने ये एग्जाम्पल लिया था और तब मैंने आपको बताया था कि इस मॉलिक्यूल में एक प्लेन ऑफ सिमेट्री होती है, जो प्लेन ऑफ सिमेट्री यहाँ पर शो भी कर रखी है, जो स्क्वायर बना रखा है ना बीच में, ये हमारा जो है वो प्लेन लगा रखा है इसमें। देखिए इसमें क्या है, ये कार्बन हमारा सेंटर में है, ये जो दो मिथाइल मॉलिक्यूल हैं इसको ये जो डार्क लाइन से यानी वेजेस से शो कर रखे हैं, इसको आप ऐसे समझ लीजिए कि दोनों CH3 आपकी तरफ आ रहे हैं, और जो ये Br और ये H हैं ये डॉटेड लाइन से दिखा रखे हैं, इसका मतलब ये पीछे स्क्रीन से पीछे की साइड है, आप इसको इस तरह से इमेजिन कीजिएगा, ठीक है। तो दोनों CH3 आपकी तरफ आ रहे हैं और Br और H पीछे की तरफ जा रहे हैं। तो अगर हम एक ऐसा प्लेन ऑफ सिमेट्री इसमें बीच में से कट करता हुआ, मतलब बीच में डालें जिसमें Br और H तो कट हो जाए और ये CH3 और ये CH3 दोनों एक दूसरे को रिफ्लेक्ट करेंगे, ठीक है। तो इसलिए ये हमारे इनेंशियोटॉपिक प्रोटॉन्स कहलाते हैं, और इनेंशियोटॉपिक प्रोटॉन्स जो होते हैं वो सेम सिग्नल देंगे। यानी अगर हम इस कंपाउंड में अगर हम सिग्नल का नंबर देखें तो हमें सिर्फ दो सिग्नल मिलेंगे। देखो CH3 proton, इसका भी A signal तो इसका भी A signal, जो इनेंशियोटॉपिक प्रोटॉन्स होते हैं क्योंकि वो सेम सिग्नल देते हैं, तो अगर इस CH3 के लिए हमें A signal मिल रहा है तो इस CH3 के लिए भी A मिलेगा, यानी सिंगल सिग्नल मिलेगा। और जो ये वाला H है इसके लिए हमें दूसरा सिग्नल मिलेगा, यानी कुल मिलाकर हमें यहाँ पर दो सिग्नल्स मिलेंगे, ठीक है। तो वही चीज़ इसमें ये भी दे रखी है कि thus the two methyl groups यानी all the 6 protons will have the same chemical shift, क्योंकि उनका केमिकल एनवायरनमेंट सेम है तो इसलिए क्या होगा, उनके केमिकल शिफ्ट की वैल्यू भी सेम होगी, क्योंकि दोनों इनेंशियोटॉपिक प्रोटॉन्स हैं। तो हमें मालूम पड़ गया कि वो केमिकली इक्विवेलेंट है, और जो केमिकली इक्विवेलेंट होंगे उनके केमिकल शिफ्ट की वैल्यू सेम हो जाएगी, तो उनकी वजह से हमें सिंगल सिग्नल मिलेगा। और वो सिंगल सिग्नल की अगर हम स्प्लिटिंग देखें, हमें दो सिग्नल तो मिल गए, एक ए सिग्नल मिला और दूसरा बी सिग्नल मिला, ठीक है। तो यहाँ पर मैं बना दे रही हूँ, सपोज हमारा, मैं ऐसे ही लिख दे रही हूँ, ये ए सिग्नल है सपोज और ये बी सिग्नल है, ठीक है। तो फिर ए सिग्नल की स्प्लिटिंग होगी बी सिग्नल की वजह से और बी सिग्नल की स्प्लिटिंग होगी ए सिग्नल की वजह से। और स्प्लिटिंग रूल मैंने आपको बताया था, स्प्लिट हम n+1 rule use करते हैं, ठीक है। तो अगर हमारे पास ये हमारा मॉलिक्यूल है, सपोज मैं इसको ऐसे लिख दूँ, ये CH3 है, यहाँ पर CH3 है, ये ऐसे CH है और फिर यहाँ पर जो है वो Br है। इस तरह से ये मॉलिक्यूल है आइसोप्रोपाइल ब्रोमाइड का। अब इस CH3 के लिए भी हमें दोनों क्योंकि सेम है तो दोनों के लिए एक सिग्नल और इसके लिए हमारा B signal. तो मैं ये बोल रही थी कि A signal इस B signal की वजह से स्प्लिट होगा। तो B signal के मतलब हमें अगर A signal की स्प्लिटिंग को देखना है कि वो कितनी स्प्लिटिंग, मतलब उसकी पीक्स, कितनी पीक्स में वो स्प्लिट होगा, तो हम n+1 rule लगाएंगे। और n+1 में n क्या होता है, नेबरिंग प्रोटॉन का मतलब। तो अगर हमें A signal की स्प्लिटिंग को देखना है तो उसके नेबर में हमें सिर्फ B proton देखने हैं। तो B proton कितने हैं, खाली एक ही तो प्रोटॉन है यहाँ पर, तो हम n की जगह 1 लिखेंगे, 1 + 1 = 2, यानी जो A signal होगा वो हमें डबलेट में टूटा हुआ दिखाई देगा, ठीक है। यानी कि ए सिग्नल अगर ये था स्टार्टिंग वाला ए सिग्नल है तो इसकी हमें यहाँ पर डबलेट देखने को मिलेगी ऐसे, ठीक है। और वो क्यों मिली, क्योंकि बी सिग्नल जो बी प्रोटॉन्स थे वो हमारे पास एक है और हमें सिर्फ n+1 rule लगाना है।
अब हम देखेंगे कि बी सिग्नल की स्प्लिटिंग, मतलब बी सिग्नल कितने पीक्स में स्प्लिट होगा, उसके लिए भी हमें n+1 rule लगाना है। और n क्या होते हैं, नेबरिंग न्यूक्लियाई, और नेबरिंग न्यूक्लियाई, इसके नेबरिंग न्यूक्लियाई, क्योंकि हमें यहाँ पर दोनों ही ए ए हैं तो दोनों सेम हुए, तो दोनों का ही नंबर हमें काउंट करना है, यानी 3 प्रोटॉन्स इसमें होंगे और 3 प्रोटॉन्स नीचे वाले, तो कुल मिलाकर 6 प्रोटॉन्स हो गए। और अगर 6 प्रोटॉन्स हुए तो 6 + 1 लगाएंगे और 6 + 1 हमारा हो जाएगा 7, ठीक है। तो हमें यहाँ पर जो है एक सेप्टेट देखने को मिलेगी। सेप्टेट मतलब हो गया हमें यहाँ पर 7 लाइंस देखने को मिलेंगी, ठीक है। अच्छा, और यही चीज़ इन्होंने यहाँ पर लिखी हुई भी है कि ये जो हमारे ऑल 6 प्रोटॉन्स थे, ये give one signal split into a doublet by a proton on the carbon bearing bromine, ठीक है। और moreover all the 6 protons are coupled equally to the methine. Methine proton का मतलब CH protons which is split into a septet, ठीक। तो वही मैंने आपको बताया कि जो हमारे इक्विवेलेंट न्यूक्लियाई होते हैं बस उनका नंबर हमने कैलकुलेट किया, उसमें +1 कर लिया। और ए सिग्नल की स्प्लिटिंग हम बी की वजह से देखेंगे और बी की स्प्लिटिंग हम ए की वजह से देखेंगे। तो बस नेबरिंग न्यूक्लियाई हमें देखने हैं कि कितने हैं, उसमें हमें n+1 rule लगा देना है। तो यहाँ पर क्या हुआ, अब हमने ये तो देख लिया कि CH3 CH3 हमारे दोनों केमिकली इक्विवेलेंट हैं। और हम अब स्प्लिटिंग की जब हम बात कर रहे थे तो हमें कपलिंग कांस्टेंट की वैल्यू कैसे मालूम पड़ेगी। तो देखिए, अगर एक बार मैं इसको इरेज कर देती हूँ सारा, देखिए अब अगर इस CH3 को मैं खोल कर लिख दूँ, यहाँ पर एक H लिख दूँ, फिर एक H यहाँ लिख दूँ और एक H यहाँ लिख दूँ, ठीक है। ऐसे ही मैं इसको भी खोल कर लिख दूँ, ये H और ये H, तो ये H ही तो थे जो इस H के साथ कपल कर रहे थे, ठीक है। और अगर मैं इसका कपलिंग कांस्टेंट की वैल्यू, वैसे मेरे को नहीं पता है कि क्या है, लेकिन अगर आप कितने बॉन्ड कपलिंग है अगर आप वो चेक करें तो देखिए एक बॉन्ड यहाँ पर है। अगर मैं इस H के बारे में, किसी भी H को, सारे H एक जैसे ही हैं, आप इस H को देख लिया मैंने, ये एक H है, फिर कार्बन कार्बन बॉन्ड के बीच में एक बॉन्ड है और फिर इसके बीच में, तभी तो कपलिंग होगी। तो यानी जो CH3 proton है ये J3 3J coupling जो है यहाँ पर शो कर रहे हैं। और अगर मैं इन प्रोटॉन्स की बात करूं तो ये भी नंबर वन बॉन्ड हो गया, ये नंबर 2 बॉन्ड हो गया और ये नंबर 3 बॉन्ड हो गया, यानी ये भी 3J coupling show कर रहे हैं। तो इनके कपलिंग कांस्टेंट की वैल्यू सेम आएगी। तो जब, क्योंकि इनकी कपलिंग सेम हो रही है, क्योंकि ये दोनों ही प्रोटॉन्स, जो चाहे ये वाला CH3 ले लें चाहे हम ये वाला CH3 ले लें, दोनों ही 3J coupling show कर रहे हैं, इसलिए ये मैग्नेटिकली इक्विवेलेंट भी हुए। केमिकली इक्विवेलेंट तो थे ही थे, लेकिन जैसे ही हमने देखा कि कपलिंग भी सेम हो रही है, तो अगर कपलिंग सेम हो रही होगी तब वो मैग्नेटिकली इक्विवेलेंट भी होंगे। तो मैग्नेटिकली इक्विवेलेंट होने के लिए हमें सिर्फ दो रिक्वायरमेंट्स चाहिए, और कौन कौन सी? सबसे पहली चीज़ तो ये चाहिए कि magnetically equivalent nuclei must have same chemical shift values, उनकी केमिकल शिफ्ट वैल्यू सेम होनी चाहिए। यानी कि मैग्नेटिकली इक्विवेलेंट होने के लिए उन्हें सबसे पहले केमिकली इक्विवेलेंट होना जरूरी है, ठीक है। और दूसरी रिक्वायरमेंट क्या थी कि magnetically equivalent nuclei must have same J values, उनके जे वैल्यूज भी यानी कपलिंग कांस्टेंट की वैल्यू भी सेम होनी चाहिए to all other nuclei in the molecule. जितने भी न्यूक्लियाई और प्रेजेंट हैं, वो जो भी हमारे केमिकली इक्विवेलेंट न्यूक्लियाई हैं, वो जितने भी दूसरे न्यूक्लियाई हैं जब उनके साथ कपल करें तो वो सेम कपलिंग करें, यानी उनके कपलिंग कांस्टेंट की वैल्यू भी सेम हो, तब हम उन्हें मैग्नेटिकली इक्विवेलेंट कहेंगे, ठीक है। अच्छा, अब इसमें नेक्स्ट क्या लिखा हुआ है, अब अगर हम बात करें इसी को हम और अच्छे से समझें तो ऑल the magnetically, ये सेंटेंस बेटा याद रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट सेंटेंस है जो अब आगे आ रहा है। All the magnetically equivalent nuclei are chemically equivalent, ठीक है। जितने भी मैग्नेटिकली इक्विवेलेंट न्यूक्लियाई होते हैं वो सब केमिकली इक्विवेलेंट होते हैं, लेकिन but the reverse is not true. Reverse क्या हो जाएगा, जितने भी केमिकली इक्विवेलेंट न्यूक्लियाई हैं वो सब के सब मैग्नेटिकली इक्विवेलेंट नहीं होते हैं, हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं, लेकिन मैग्नेटिकली इक्विवेलेंट सबके सब केमिकली इक्विवेलेंट होंगे। तो ये चीज़ अपने दिमाग में बैठाना, ये सेंटेंस बहुत इंपॉर्टेंट सेंटेंस है कि मैग्नेटिकली इक्विवेलेंट न्यूक्लियाई तो केमिकली इक्विवेलेंट होंगे ही होंगे, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि केमिकली इक्विवेलेंट न्यूक्लियाई भी मैग्नेटिकली इक्विवेलेंट हो, वो हो भी सकते हैं नहीं भी हो सकते हैं। उसके लिए हमें देखना पड़ेगा उनके कपलिंग कांस्टेंट की वैल्यू को, ठीक है, या उनकी कपलिंग को। देखिए जैसे हमारे पास एग्जाम्पल है, now consider a para di substituted benzene ring in which the para substituent X and Y are different. ये आपके सामने एक एग्जाम्पल है पैरा डाई सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन का, जिसमें दो सब्स्टिट्यूएंट हैं X और Y, दोनों एक दूसरे से पैरा पोजीशन पर प्रेजेंट हैं, ठीक है। इस मॉलिक्यूल में भी आपको प्लेन ऑफ सिमेट्री दिखाई दे रही होगी, जैसा कि इसमें लिखा हुआ भी है, this molecule has a plane of symmetry and the hydrogens on opposite sides of ring are chemically equivalent. और वो प्लेन ऑफ सिमेट्री कहाँ से जा रही है, वो बिल्कुल बीचों बीच जा रही है, यहाँ सेंटर से। मतलब अगर आप यहाँ से इस मॉलिक्यूल को कट करने लग जाएं तो मॉलिक्यूल जो है दो इक्वल हाफ्स में डिवाइड होगा। अभी आप ये ए बी छोड़ दीजिएगा, आप सिर्फ देखिएगा ये सारे हाइड्रोजन्स हैं, तो जब ये बीच में से कट हो जाएंगे, एक्स और वाई तो कट हो जाएंगे, तो ये एच इस वाले एच को रिफ्लेक्ट करेगा, यानी ये दोनों एच जो होंगे वो इनेंशियोटॉपिक प्रोटॉन्स होंगे, दोनों का केमिकल एनवायरनमेंट सेम होगा और इसलिए इनके केमिकल शिफ्ट की वैल्यू भी सेम होगी, ठीक है। और यहाँ पर ये H ये वाले H को रिफ्लेक्ट करेगा, और ये HA और HB ये दोनों अलग अलग हैं, क्योंकि HA जो दोनों मॉलिक्यूल हैं वो X के पास है और HB जो है वो Y के पास है, ठीक है। तो हमें कुल मिलाकर आप कह सकते हैं कि यहाँ पर दो सिग्नल दिखाई देंगे, एक A protons के लिए, दूसरा B protons के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर हमने प्लेन ऑफ सिमेट्री दिखाई। अब क्योंकि ये H, इस H के को कह सकते हैं दोनों के दोनों केमिकली एनवायरनमेंट सेम है, तो दोनों इनेंशियोटॉपिक प्रोटॉन है, इसलिए हमने A A से दिखा दिया। अभी आप डैश को भी छोड़ दीजिएगा, आप सिर्फ ये देखिएगा कि ये भी HA है और ये भी HA है, तो दोनों के लिए हमें एक सिग्नल मिलेगा। नीचे भी ऐसे ही HB है तो ये भी HB है, डैश मत ध्यान दीजिएगा, अभी सिर्फ B ध्यान दीजिएगा। तो इसलिए ये भी, और B क्यों लिखा हमने, A क्यों नहीं लिखा, क्योंकि यहाँ पर ये HB और ये HA दोनों ही डिफरेंट हैं एक दूसरे से, ठीक है। तो HA और ये वाला HA तो सेम है और ये HB और ये HB same है, लेकिन HA और HB वो आपस में डिफरेंट है, ठीक।
तो हमें दो सिग्नल मिले यहाँ पर कुल। अब हमने क्या करा, केमिकली इक्विवेलेंट हाइड्रोजन्स को हमने लेबल कर दिया HA और HA से, HB और HB से। अभी डैश मत देखिएगा, सिर्फ HB HB और HA और HA देखिएगा। तो हम क्या देख रहे हैं यहाँ पर, we would expect both HA and HA dash और HB या HB dash to have the same chemical shift. ये तो सही है कि ये जो ऊपर वाले हाइड्रोजन्स हैं इनके केमिकल शिफ्ट की वैल्यू सेम होगी इस HA की और इस HA dash की, और जो नीचे वाले हैं चाहे HB और HB dash दोनों के केमिकल शिफ्ट की वैल्यू सेम होगी, यानी कि उनका केमिकल एनवायरनमेंट सेम है। But their coupling constants to the other nuclei are not the same, लेकिन उनका जो कपलिंग कांस्टेंट है उनकी वैल्यू जो है वो सेम नहीं होगी। अब वो कैसे सेम नहीं होगी उसी को हम अभी देखते हैं। देखो यहाँ पर क्या हुआ है, जैसे हमने यहाँ एग्जाम्पल के तौर पर HA ले लिया, हमें ये देखना है कि क्या ये HA और ये HA dash क्या ये दोनों मैग्नेटिकली इक्विवेलेंट हैं या नहीं। तो उसके लिए हमें क्या देखना पड़ेगा कि ये दोनों न्यूक्लियाई जब किसी दूसरे न्यूक्लियाई के साथ कपलिंग करेंगे तो क्या उनके कपलिंग कांस्टेंट की वैल्यू क्या या उनका कपलिंग सेम हो पाएगी। तो हम देखेंगे, देखो जैसे ये वाला HA है, अगर ये इस HB के साथ कपलिंग करेगा, ठीक है, HB के साथ कपलिंग करेगा तो इसका कौन सी कपलिंग होगी, ये देखो कितने बॉन्ड हैं इनके बीच में, बस हम वो चेक करेंगे। ये 1 बॉन्ड, ये 2 बॉन्ड, यहाँ पाई बॉन्ड मत काउंट कर लीजिएगा, हमें सिंपल सिंगल बॉन्ड से मतलब है, ठीक है, 1 बॉन्ड, 2 बॉन्ड और ये 3 बॉन्ड। तो इसलिए यहाँ पर HA और HB के बीच में हमारी 3J coupling आ रही है, ठीक। और अगर हम देखें HA dash, HA dash इस HB के साथ कौन सी कपलिंग शो करेगा, फिर से हम बॉन्ड अगर काउंट करें तो यहाँ 1 बॉन्ड, ये 2 बॉन्ड, फिर ये 3 बॉन्ड, ये 4 बॉन्ड और ये 5 बॉन्ड, यानी यहाँ पर हमें 5J coupling देखने को मिल रही है। या आप ये भी कह सकते हैं HA HB के साथ ऑर्थो कपलिंग शो करेगा, क्योंकि ये HA और HB एक दूसरे से ऑर्थो पोजीशन पर है। और HA dash और HB के बीच में जो कपलिंग होगी उसको हम पैरा कपलिंग बोलेंगे, क्योंकि HA dash और HB की पोजीशन एक दूसरे से पैरा है। तो यहाँ पर ऑर्थो कपलिंग हो रही है HA के साथ HB की, और इसी HB के साथ ये HA dash para coupling show कर रहा है या 5J coupling show कर रहा है, तो दोनों के कपलिंग कांस्टेंट की वैल्यू अलग अलग आएगी, ठीक है ना। तो ऑर्थो कपलिंग की भी मैंने आपको वैल्यू बता रखी है, और पैरा कपलिंग तो मैंने बताया था कि बहुत कम देखने को, मतलब उसकी तो वैल्यू लगभग 0 to 1 ही होती है, जबकि ऑर्थो कपलिंग हमें 7 to 8 hertz पर देखने को मिलता है। तो दोनों के कपलिंग कांस्टेंट की वैल्यू अलग अलग हो गई, इसलिए ये जो केमिकली इक्विवेलेंट न्यूक्लियाई थे ये अब मैग्नेटिकली इक्विवेलेंट नहीं होंगे। केमिकली इक्विवेलेंट तो है लेकिन मैग्नेटिकली इक्विवेलेंट नहीं होंगे, इसीलिए हमने इस A के ऊपर डैश लगा दिया। तो A तो जो हमने लिखा है, H के साथ जो हमने A लिखा है वो तो ये डिनोट कर रहा है कि ये दोनों जो है केमिकली इक्विवेलेंट है, लेकिन जब हमने डैश लगा दिया तो डैश ये शो कर रहा है कि HA और HA dash ये दोनों मैग्नेटिकली नॉन इक्विवेलेंट हैं। ये बात आपको I hope कि समझ में आई होगी। और यही चीज आप सारे न्यूक्लियाई के लिए यहाँ पर जितने भी यहाँ पर प्रेजेंट हैं अभी तो हमने HA और HA dash को देखा, ऐसे ही आप HB को देख लीजिए और HB dash को। तो हमें क्या करना पड़ेगा, ये दोनों के लिए हमें एक सिग्नल मिल रहा था, लेकिन वो कितने में स्प्लिट होगा बस हमें वो देखना है, ठीक है। तो HB का जो हमें ये देखना है कि वो या HB dash दोनों केमिकली इक्विवेलेंट न्यूक्लियाई के लिए हमें ये देखना है कि अगर हम कोई तीसरा न्यूक्लियाई ले लें, सपोज हमने ये HA ले लिया, इसके साथ हम इस HB की भी कपलिंग देखेंगे और इस HB dash की भी कपलिंग देखेंगे। तो HB इस HA के साथ 3J coupling show कर रहा है, ये तो हमने अभी दिखाया था, और ये HB dash इस HA के साथ 5J coupling show करेगा। ये 1 बॉन्ड, ये 2 बॉन्ड, ये 3 बॉन्ड, ये 4 बॉन्ड और ये 5 बॉन्ड, क्योंकि HB dash और HA एक दूसरे से पैरा पोजीशन पर प्रेजेंट हैं, तो इसीलिए हमने HB के साथ डैश लगा दिया कि ये HB और ये HB एक दूसरे से केमिकली इक्विवेलेंट तो हैं, क्योंकि केमिकल शिफ्ट की वैल्यू सेम है, केमिकल एनवायरनमेंट सेम है, लेकिन क्योंकि ये तीसरे न्यूक्लियाई के साथ इनके कपलिंग कांस्टेंट की वैल्यू सेम नहीं आ रही है, एक जो है 3J coupling show कर रहा है तो एक दूसरा जो है 5J coupling show कर रहा है। चाहे आप ये न्यूक्लियाई ले लीजिए, इसके साथ आप HB की कपलिंग देख लीजिए, HB इसके साथ 5J coupling show करेगा और HB dash इसके साथ जो है 3J coupling show करेगा, तो उनके कपलिंग की कांस्टेंट की वैल्यू डिफर करेगी। तो सारे न्यूक्लियाई का आप कितने, जो कोई भी आप HA dash को ले लीजिए, HA dash की इस HB dash के साथ ऑर्थो कपलिंग होगी, जबकि इस HA dash की अगर हम कपलिंग की बात तो और इस HB के साथ इसकी 5J coupling हो जाएगी, ठीक है। तो अलग अलग न्यूक्लियाई जो है, मतलब ये जो केमिकली इक्विवेलेंट न्यूक्लियाई थे वो किसी थर्ड न्यूक्लियाई के साथ, क्योंकि कपलिंग डिफरेंट कर रहे हैं, उनके कपलिंग कांस्टेंट की वैल्यू अलग आ रही है, इसलिए हम ये कह रहे हैं कि ये मैग्नेटिकली नॉन इक्विवेलेंट है। तो जितने भी न्यूक्लियाई हैं ये मैग्नेटिकली नॉन इक्विवेलेंट निकलेंगे। तो इसलिए हमने इन जो भी केमिकली इक्विवेलेंट न्यूक्लियाई हैं बस उनको हमें चेक करना होता है कि वो मैग्नेटिकली इक्विवेलेंट है या नहीं। तो बस हम कोई एक तीसरा एटम ले लेते हैं या तीसरा न्यूक्लियाई ले लेते हैं जिसके साथ वो कपलिंग कर रहे हैं, बस उनकी कपलिंग को चेक करते हैं कि क्या वो दोनों न्यूक्लियाई एक सेम थर्ड न्यूक्लियाई के साथ क्या सेम कपलिंग कांस्टेंट दे रहे हैं या नहीं दे रहे हैं। तो कपलिंग कांस्टेंट नॉर्मली आपको ना भी याद रहे तो आप कम से कम बॉन्ड काउंट कर सकते हैं वहां पर, और बॉन्ड काउंट करके आप दिखा सकते हैं वहां कि कितनी कपलिंग। जैसे पहले हमने आइसोप्रोपाइल ब्रोमाइड लिया था तो दोनों CH3 proton उस CH proton के साथ क्योंकि 3 बॉन्ड कपलिंग ही दिखा रहे थे, तो इसलिए हम ये कह रहे थे कि वो मैग्नेटिकली इक्विवेलेंट है। लेकिन यहाँ पर दोनों ही न्यूक्लियाई एक तीसरे न्यूक्लियाई के साथ हमारी डिफरेंट कपलिंग दिखा रहे हैं, इसलिए वो मैग्नेटिकली नॉन इक्विवेलेंट है। तो यही चीज इसमें यहाँ पर लिखी हुई भी है, यही फिर आगे इसमें बढ़ा रखा है सारे, ये आप खुद से पढ़ सकते हैं यहाँ कि कौन कौन सी कपलिंग क्या क्या दे रखी है, ठीक है। अगर हम एक दूसरा एग्जाम्पल लें, दूसरे एग्जाम्पल में हमने क्या कर रखा है, Which has the chemical equivalence due to plane symmetry but not the magnetically equivalence. 1,1 difluoroethene है। अब देखो यहाँ पर भी क्या है, यहाँ सबसे पहले तो ये करेक्शन कर लो बेटा, ये HA है और इसके साथ डैश लगा हुआ है, और ये भी HA है लेकिन इसके साथ डैश लगा हुआ है। तो डैश लगने का मतलब यही हो गया कि ये मैग्नेटिकली नॉन इक्विवेलेंट है। AA का मतलब हुआ ये एक दूसरे के साथ जो है केमिकली इक्विवेलेंट है, लेकिन जैसे ही हमने डैश लगाया वो मैग्नेटिकली नॉन इक्विवेलेंट हो जाएंगे। अब कैसे हुए हैं वही देखते हैं। तो देखो इसमें एक प्लेन ऑफ सिमेट्री तो है ही, ये यहाँ से जा रही है, ठीक है। ये F इस F को रिफ्लेक्ट करेगा और ये H इस H को रिफ्लेक्ट करेगा, तो इसलिए दोनों F chemically equivalent होंगे, दोनों H जो हैं वो केमिकली इक्विवेलेंट होंगे। यहाँ पर हम F को भी देख रहे हैं, क्यों देख रहे हैं? क्योंकि बेटा F जो होता है यानी फ्लोरीन जो होता है वो भी हमारा NMR active nuclei है। NMR active मैंने आपको बताया था ना कि I की वैल्यू जीरो नहीं होनी चाहिए, तो इसके I की वैल्यू यानी न्यूक्लियर स्पिन क्वांटम नंबर जो था उसकी वैल्यू हाफ होती है, तो ये भी हमारा जो है NMR active nuclei, तो ये भी कपलिंग शो करेगा, ठीक है। However the two hydrogens are not magnetically equivalent because HA and HA dash do not couple to FA with the same coupling constant. वही मैं आपको बताना चाह रही थी। देखो हमने सबसे पहले तो देखा प्लेन ऑफ सिमेट्री है इसमें, और ये FA और ये FA dash जो है वो केमिकली इक्विवेलेंट हो गए, HA और HA dash एक दूसरे से केमिकली इक्विवेलेंट है। अब अगर हमें ये चेक करना है कि सपोज हमें ये HA को चेक करना है और HA dash को देखना है कि ये दोनों केमिकली इक्विवेलेंट तो हमने बता दिए, क्या ये दोनों मैग्नेटिकली इक्विवेलेंट हैं या नहीं, तो हम क्या करेंगे, एक तीसरा न्यूक्लियाई लेंगे इन दोनों के अलावा कोई और थर्ड न्यूक्लियाई, जैसे हमने इस FA को ले लिया। तो जब हमने इस FA को लिया, अब हम देखेंगे क्या ये HA और ये HA dash इसके साथ सेम कपलिंग कर रहे हैं। तो अगर आप देखें HA अगर इस FA के साथ कपलिंग करेगा तो सिस कपलिंग करेगा, क्योंकि HA और FA दोनों एक दूसरे से सिस पोजीशन पर है, ठीक है, तो यहाँ पर तो ये सिस करेगा। लेकिन ये जो HA dash है ये वाला इस FA के साथ ट्रांस पोजीशन पर प्रेजेंट है, क्योंकि डबल बॉन्ड से FA एक साइड है और HA दूसरी साइड है, तो दोनों एक दूसरे से क्योंकि ट्रांस पोजीशन पर हैं इसलिए ये HA dash तो करेगा, ये HA dash तो करेगा ट्रांस कपलिंग, ठीक है, और ये HA करेगा सिस कपलिंग, किसके साथ, FA के साथ, ठीक। या आप FA dash के साथ देख लीजिए, FA dash के साथ ये HA जो करेगा वो तो करेगा सिस कपलिंग, क्योंकि ये इसके साथ सिस पोजीशन पर है, और जो ये HA है इस FA dash के साथ ये करेगा ट्रांस कपलिंग। तो क्या हुआ, ये दोनों न्यूक्लियाई जो हमारे केमिकली इक्विवेलेंट थे एक थर्ड न्यूक्लियाई के साथ क्योंकि सेम कपलिंग नहीं दे रहे हैं, भाई जे सिस की वैल्यू अलग होगी, जे ट्रांस की वैल्यू अलग होगी, जे ट्रांस हमेशा ज़्यादा होता है, जे सिस हमेशा कम होता है, ये सब मैं पिछले वीडियो में एक्सप्लेन कर कर चुकी हूँ। तो क्योंकि इनकी कपलिंग ही सेम नहीं हो रही है तो इसलिए हम कहेंगे कि ये HA और HB, HA dash जो हमने यहाँ बनाए थे ये हमारे जो हैं वो मैग्नेटिकली नॉन इक्विवेलेंट न्यूक्लियाई हैं। तो फिर से एक बार बेटा B मत रहने देना, इसको HA dash कर देना और इसको भी FA dash कर देना। और ऐसे ही हम FA के लिए भी बोल सकते हैं, इनकी भी अगर हम कपलिंग, क्योंकि कपलिंग तो ये भी करेंगे क्योंकि ये भी हमारे NMR active nuclei हैं, तो अगर मैं देखूं FA के लिए और FA dash के लिए तो हमें एक थर्ड न्यूक्लियाई ले लेना है HA, ठीक। तो FA की इसके साथ कपलिंग जे सिस कपलिंग होगी और FA dash की इसके साथ कपलिंग हमारी जे ट्रांस होगी, जो इसमें यहाँ दिखा रखा है। तो FA और FA dash भी आपस में हमारे जो हो जाएंगे वो मैग्नेटिकली नॉन इक्विवेलेंट हो जाएंगे, ठीक। तो इस तरह से आप समझा सकते हैं कि केमिकल इक्विवेलेंट के लिए हमें सिर्फ केमिकल एनवायरनमेंट सेम देखना है कि उनका केमिकल एनवायरनमेंट सेम है या नहीं है, और मैग्नेटिकली इक्विवेलेंट के लिए हमें देखना है कि उनके कपलिंग कांस्टेंट की वैल्यू या उनकी कपलिंग सेम है या नहीं किसी तीसरे न्यूक्लियाई के साथ। तो वही चीज़ इसमें लास्ट में लिखी हुई भी है कि chemical equivalence require same chemical shift while magnetic equivalence means coupling equivalence, यानी कपलिंग कांस्टेंट की वैल्यू सेम होनी चाहिए। तो ये था पूरा मैग्नेटिकली इक्विवेलेंट न्यूक्लियाई क्या होते हैं या magnetic Equivalence क्या होती है, ठीक। इसके बाद मैं नेक्स्ट टॉपिक ले रही हूँ बेटा, ये भी छोटा सा टॉपिक है हमारा peak Area और प्रोटॉन काउंटिंग। अब ये peak Area और प्रोटॉन काउंटिंग से क्या मतलब है उसी को हम एक बार देख ले रहे हैं। तो in NMR spectrum various peaks या सिग्नल्स, जिनको हम सिग्नल बोल रहे हैं, represent different kinds of protons. भाई ये तो हमें पता चली गया अब तक, हमने नंबर ऑफ सिग्नल्स में देखा जितने टाइप के हमें सिग्नल्स मिलते हैं उतने टाइप के प्रोटॉन्स हमारे स्पेक्ट्रम में या उतने टाइप के प्रोटॉन्स हमारे मॉलिक्यूल में प्रेजेंट होते हैं। तो the area under a peak is proportional to the number of hydrogens contributing to that peak. यानी अगर हमने पीक का एरिया देख लिया, अंडर अ पीक कितना एरिया है, वो एरिया प्रोपोर्शनल होता है नंबर ऑफ हाइड्रोजन्स के, यानी एरिया जितना ज्यादा होगा नंबर ऑफ हाइड्रोजन्स भी उतने ज्यादा होंगे। तो we can simply compare peak heights. Normally हम क्या करते हैं, पीक हाइट्स को कंपेयर करते हैं। मैंने आपको पहले भी बताया था कि जैसे मैंने TMS के बारे में बताया था, TMS की हमें बहुत लंबी पीक देखने को मिलती है क्योंकि वहां पर 12 हाइड्रोजन्स होते हैं। तो जितने ज़्यादा हाइड्रोजन्स होंगे पीक की हाइट भी उतनी ज़्यादा होगी। नॉर्मली हम ये कह देते हैं, हाइट से कंपेयर कर लेते हैं हाइड्रोजन को, पर एक्चुअल में वो हाइट नहीं होती है, वो एरिया अंडर the peak होता है। However it is the area under the peak that is important. तो हमारे लिए हाइट उतनी इंपॉर्टेंस नहीं रखती जितना कि एरिया अंडर the peak. हाँ, लेकिन हम जनरली ये बात मान लेते हैं कि जिसकी जितनी ज़्यादा हाइट होगी उसका एरिया अंडर the peak भी उतना ज़्यादा होगा, तो इसलिए हम नॉर्मली ना हाइट से कंपेयर कर लेते हैं। तो the intensity of NMR absorption is not determined from its peak height. तो जैसे अभी तक हमने स्पेक्ट्रोस्कोपी में, कई स्पेक्ट्रोस्कोपी में हमने देख लिया कि हाइट जितनी ज़्यादा होगी पीक की, हम ये कह देते हैं कि इंटेंसिटी ऑफ the signal भी उतनी ज़्यादा होगी, यानी इंटेंसिटी को हम हाइट के प्रोपोर्शनल मान लेते हैं पीक की। पर एक्चुअल में यहाँ पर क्या करते हैं, NMR में क्या होता है, वो हाइट ना होकर total area under the peak होता है, और ये total area under the peak को हम इंटीग्रल बोलते हैं यहाँ पर, ठीक है।
तो इंटीग्रल वैल्यू जितनी ज़्यादा, मतलब इंटीग्रल जितना ज़्यादा होगा उतने ज़्यादा नंबर ऑफ हाइड्रोजन्स होंगे। तो for the determination of area under a peaks, अब इस पीक्स के अंडर का एरिया कैसे हम कैलकुलेट करेंगे, तो उसे हमें कुछ ज़रूरत नहीं पड़ती कैलकुलेट करने की। Modern NMR instruments are equipped with an electronic integrator. Already NMR instruments में एक इलेक्ट्रॉनिक इंटीग्रेटर लगा हुआ होता है जो हमें ये इंटीग्रल की वैल्यूज को बता देता है। तो this electronic integrator computes the relative areas of the peaks. तो ये इलेक्ट्रॉनिक इंटीग्रेटर क्या करता है, हमें पीक्स के रिलेटिव एरियाज को बता देगा, ठीक है। In the integration mode the instrument produces a trace. Instrument क्या करता है, एक ट्रेस को प्रोड्यूस करता है। ट्रेस कुछ इस तरह से ऐसे आता है एस की शेप में। इंटीग्रल वैल्यू भी तो हम ऐसे ही लिखते हैं, इसीलिए हम ये इंटीग्रल वर्ड आया यहाँ से, इंटीग्रेशन के लिए जो हम साइन लगाते हैं वहीं से हमने इंटीग्रल दिया है। तो इंस्ट्रूमेंट जो होता है एक ट्रेस को प्रोड्यूस करता है, एक that rises when it goes over a peak. जब वो पीक के ऊपर जाता है तो वो ये जो है रेज करता है इसका एरिया। मतलब अगर सपोज हमारे पास ये एक पीक है, ये एक पीक है, ऐसे एक पीक है, तो ये जो हमारा ट्रेस जाएगा वो कुछ इस तरह से जाएगा, ये ऐसे फिर ऐसे इस तरह से जाता है ये, ठीक है। अभी मैं आपको एक वो दिखाऊंगी स्पेक्ट्रम, तो आप देखेंगे वहाँ पर। तो जितने भी पीक के ऊपर से ये इंटीग्रल ट्रेस जाता है तो हर पीक के ऊपर से ये राइज करता है, ठीक है। The amount that the integrator trace rises is proportional to the area of that peak. तो जितना ये राइज करता है बस वही प्रोपोर्शनल होता है एरिया ऑफ that peak के। तो ऐसा इंटीग्रेटेड स्पेक्ट्रम हम यहाँ देखते हैं। देखो यहाँ पर आप, मैं आपको अच्छे से समझा दूंगी। देखो ये हमारा स्पेक्ट्रम किसका दे रखा है, मिथाइल टर्शरी ब्यूटाइल ईथर। देखो यहाँ पर मिथाइल ग्रुप लगा हुआ है, बीच में ऑक्सीजन लगा हुआ है, और जो ये ग्रुप लगा हुआ है ये कौन सा, एक कार्बन से ये CH3 है, यहाँ पर CH3 और यहाँ CH3, यानी टर्शरी ब्यूटाइल ग्रुप जुड़ा हुआ है। तो एक तरफ टर्शरी ब्यूटाइल ग्रुप जुड़ा हुआ है, दूसरी तरफ मिथाइल, बीच में ऑक्सीजन है, इसलिए हम इसका नाम दे रहे हैं मिथाइल टर्शरी ब्यूटाइल ईथर, ठीक। अब अगर हम इसमें देखें, इसमें हमें दो टाइप्स के प्रोटॉन्स, दो सिग्नल दिखाई देंगे। क्यों? क्योंकि इस CH3 के लिए हमें एक सिग्नल मिलेगा जिसको हम A suppose मान ले रहे हैं, और इन तीनों CH3, क्योंकि तीनों CH3 हमारे सेम है, इनके लिए हमें B signal मिलेगा, ठीक है। तो जो हमारे ये 9 प्रोटॉन्स हैं, CH3 में जो प्रोटॉन्स आए हैं, ये 3, ये यहाँ पर 3 और यहाँ पर 3, यानी 9 प्रोटॉन्स के लिए हमें एक सिग्नल मिलेगा, और जो ये 3 प्रोटॉन्स हैं इनके लिए हमें एक सिग्नल मिलेगा, ठीक। तो यहाँ पर क्या दिखा रखा है, ये देखो, ये हमारा ये 3 पॉइंट समथिंग पर मिला, यानी मिल रहा है ना यहाँ पर कहीं, ये 3 पॉइंट समथिंग पर मिल रही है एक पीक, और दूसरी 1 पॉइंट समथिंग पर मिल रही है हमें एक पीक, ठीक। तो इस पीक के ऊपर से आप देख रहे हैं ये जो जा रहा है, जब हमें कोई सिग्नल नहीं मिलता तो हमारा जो ट्रेस है वो इस तरह से जाएगा, बिल्कुल पैरेलल चला जाता है, ठीक है। जैसे ही हमें कोई सिग्नल मिलता है ये तुरंत अपना बढ़ जाएगा, मतलब ये पीक के ऊपर से राइज कर जाता है, ठीक है। जहां ये राइज करा इसका मतलब वहां पर हमें कोई सिग्नल मिला है। फिर कोई सिग्नल नहीं मिलेगा तो फिर हमें ये ब्लैंक बिल्कुल इस तरह से पैरेलल चला जाएगा इस नीचे ppm की वैल्यू के, ठीक है। फिर जैसे ही हमें कोई पीक मिलेगी यानी कोई सिग्नल मिलेगा तो फिर ये राइज करेगा, ठीक है। तो जितना ये राइज करता है, यानी हमने क्या देखा, यहाँ पर ब्लैंक था बिल्कुल और यहाँ पर ब्लैंक था, तो इनके बीच का जो ये एरिया है जहाँ पर ये राइज किया, बस वो हमारा कैलकुलेशन हो जाती है। तो जैसे यहाँ पर वो 7 मिलीमीटर दे रखा है और यहाँ पर ये जो राइज किया है वो 21 मिलीमीटर दे रखा है। देखिए एक्चुअल में क्या होता है, ये ग्राफ पेपर होता है एक, जैसे ग्राफ पेपर में बना होता है ना, इस तरह से हम छोटे छोटे ये इस तरह से बने हुए होते हैं ना, छोटे छोटे स्क्वायर बने होते हैं और एक स्क्वायर को हम 1 मिलीमीटर मान लेते हैं, तो बस वही स्क्वायर हमने यहाँ काउंट कर रखे हैं, आप ऐसे समझ लीजिए। तो ये अगर आप स्केल से भी नापेंगे ना तो ये आपको 7 mm दिखेगा और ये आपको 21 mm दिखेगा। तो इस तरह से हमारा ये जो है peak Area हम कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इस peak Area से हमें क्या इंफॉर्मेशन मिलती है वही हम अभी आगे देखेंगे। तो इस जो हमने लिया टर्शरी हमारा methyl tertiary butyl ether, spectrum में क्या दिखा, as the dark S shaped, वही जो मैंने इंटीग्रेशन का साइन वाला देखा था, dark S shaped curve superimposed on each peak, her peak के ऊपर हमें ये कर्व दिखने को मिलेगा जिसको हम इंटीग्रल बोल दे रहे हैं। तो the relative height of the integral in any conventional unit such as millimetre or spaces, जहां पर हमने मिलीमीटर में लिया हुआ है, is proportional to the peak. तो जो वो हमारी इंटीग्रल की हाइट मिली उसको हमने मान लिया पीक के प्रोपोर्शनल है। तो relative heights of the integral in figure are in the ratio of 1:3। हमने क्या रेशो देखा था, 7 मिलीमीटर का देखा था इस और 21 मिलीमीटर का देखा था। तो अगर हमें ये रेशो दिखाना है 7:21, इसको अगर हम सिंप्लीफाई करें तो हम कैसे कर सकते हैं, 7/7 डिवाइडेड बाय 7, जो छोटी वाली यूनिट है उसे दोनों को हम जो है डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास 1:3 का रेशो आ जाएगा। तो इंटीग्रल का जो रेशो मिला वो हमें 1:3 का मिला। इस रेशो से हमें ये मालूम पड़ेगा कि हमारे जो प्रोटॉन का रेशो है कंपाउंड में वो भी यही रेशो है 1:3 का। तो आप देखो हमारे पास क्या थे, मिथाइल प्रोटॉन थे, मिथाइल प्रोटॉन कितने थे 3, और टर्शरी ब्यूटाइल में प्रोटॉन थे वो कितने थे 9। तो 3:9। अगर हम इस रेशो को सिंप्लीफाई करें तो हम कैसे कर सकते हैं, इस रेशो को सिंप्लीफाई करेंगे तब भी हमें 1:3 का ही रेशो मिलेगा, ठीक है। तो the relative number of protons are 3 and 9 respectively, वो तो हमें पता ही है, प्रोटॉन्स का नंबर अभी हमने देखा ही, also in the ratio of 1:3। तो हमें इंटीग्रल रेशो से हमारे प्रोटॉन का रेशो पता चल जाता है। तो ये हमें NMR spectrum से बहुत हेल्प मिलती है इस चीज़ में कि हमारे पास जो भी हमने सिग्नल्स मिले हैं वो कितने प्रोटॉन्स की वजह से आया है, तो वो बस हमें इंटीग्रल रेशो से हमें मालूम पड़ जाता है। तो thus spectrum does not show that methyl tertiary butyl ether has 3 methyl protons and 9 tertiary butyl हमें ये नहीं मालूम पड़ा कि हमारे पास 3 मिथाइल प्रोटॉन है और 9 ब्यूटाइल प्रोटॉन्स है। हमें ये मालूम पड़ा कि जो हमें 1.2 ppm, मैंने आपको बताया था ना वहाँ पर हमें दो सिग्नल मिल रहे थे, एक ऐसे मिल रहा था मतलब इंटीग्रल का जो हमें यहाँ ये हमें 21 mm था, तो ये वैल्यू डेल्टा ppm लगभग 1.22 ppm थी, और एक हमें ये मिल रहा था 7 mm का, ठीक है, और ये हमारी लगभग 3.4 ppm थी। तो हमें ये मालूम पड़ा, हमें सिर्फ रेशो मालूम पड़ा कि 1:3 रेशो में हमारे प्रोटॉन प्रेजेंट हैं। हमें ये नहीं मालूम पड़ा कि ये 3 प्रोटॉन्स हैं या 9 प्रोटॉन्स हैं, हमें सिर्फ उसका रेशो मालूम पड़ा। तो मतलब वो ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि ये जो स्पेक्ट्रम है उससे हमें सिर्फ ये मालूम पड़ रहा है कि जो 1.2 ppm पर हमें जो भी प्रोटॉन्स मिलेंगे वो 3 टाइम्स होंगे उन प्रोटॉन्स के जो हमें 3.4 ppm पर जो सिग्नल मिला है, जिन प्रोटॉन्स की वजह से हमें वो सिग्नल मिला है, वो ये वाले जो होंगे, मतलब 1.2 ppm पर मिलने वाले प्रोटॉन्स 3 टाइम्स होंगे किन प्रोटॉन्स के जो 3.4 ppm पर हमें मिल रहे हैं, ठीक है। तो ये हमें सिर्फ रेशो मिल रहा है, यानी 1:3 का रेशो मिल रहा है, ठीक। तो सिर्फ सिंपल सी ये बात कि इंटीग्रल रेशो से हमें प्रोटॉन का रेशो पता चल जाता है, ठीक। अब ये integrals of NMR spectra can be represented in 3 different ways. This depends on NMR spectrophotometer. अब हमारे पास NMR spectrophotometer भी काफ़ी मॉडर्न हो गए हैं। तो पहले जो मिलता था ना वो 60 मेगाहर्ट्ज, जो अभी मैंने आपको बताया वो 60 मेगाहर्ट्ज का था, जिसमें हमें वो पीक की हाइट बता रखी थी, मतलब इंटीग्रल की जो वो हाइट वहाँ पर लिखी हुई थी, ठीक है। तो अब जो मिल रहे हैं वो मॉडर्न इंस्ट्रूमेंट है, वहाँ पर हमें इंटीग्रल वैल्यू भी ऑलरेडी मिलती है, और कुछ तो इंस्ट्रूमेंट ऐसे हैं जो डायरेक्टली हमें हाइड्रोजन का नंबर ही बता देते हैं। तो हमारे पास 3 टाइप्स का डिफरेंट वे है जिससे हम इंटीग्रल्स ऑफ NMR spectra को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो पहला केस तो मैंने अभी आपको दिखाया स्पेक्ट्रम का, the integral curve is shown as in the above case, जैसा मैंने अभी आपको दिखाया। In this case the integration curve is shown on each peak, her peak के ऊपर आपको ऐसे एस की शेप में देखने को मिलेगा, ठीक है। और दूसरा केस क्या है, सेकंड केस में आपको क्या मिलेगा यहाँ पर कि integral values are given as number shown over their corresponding resonances as in the following figure. मतलब कि क्या हुआ, अब ऐसा भी हमारे पास ये वाला कंपाउंड है, ये कंपाउंड हो गया हमारा benzyl acetate. Benzyl acetate CH3COOH acetic acid होता है, उसके एक H को हमने बेंजाइल ग्रुप से, यानी बेंजीन में अगर हम CH2 लगा दें तो हमारे पास बेंजाइल ग्रुप बन जाएगा और इसको हम बोलेंगे बेंजाइल एसीटेट। तो बेंजाइल एसीटेट का जब हम, अगर हम इसमें सिग्नल की बात करें कितने सिग्नल मिलेंगे, तो देखो ये CH3 protons यानी इन 3 प्रोटॉन का एक सिग्नल मिलेगा, ठीक है। ये CH2 protons, इनका एक सिग्नल मिलेगा, यानी 2 प्रोटॉन्स का एक सिग्नल मिलेगा, और ये बेंजीन रिंग के जो 5 प्रोटॉन्स हैं उनका हमें एक सिग्नल मिलेगा, क्योंकि इन तीनों ही टाइप के प्रोटॉन्स का केमिकल एनवायरनमेंट सेम है, तो इस अलग अलग है, सॉरी सेम नहीं है, अलग अलग है, इसलिए हमें 3 सिग्नल यहाँ पर देखने को मिलेंगे और वही 3 सिग्नल हमें यहाँ दिख भी रहे हैं, ठीक है।
ये जो 0 ppm पे बना रखा है ये एक्चुअल में TMS का है, तो इससे तो हमें कोई मतलब नहीं, बस इससे कितनी दूर मिल रहे हैं उससे हमें ppm value से हमें ये मालूम पड़ता है। और यहाँ पर क्या है, ऑलरेडी इंटीग्रल वैल्यू यहाँ पर लिखी हुई है, ये देखिए ना 4.58 ppm value से ठीक ऊपर 4.58 लिखा हुआ है, ये इंटीग्रल वैल्यू दे रखी है, ठीक है। यानी जो इंटीग्रल हाइट है वो उसको इन्होंने बता रखा है कि ये 4.58 है, यहाँ पर हमें 1.92 मिला और ये हमें 2.80 मिली। तो कहीं कुछ ऐसे इंस्ट्रूमेंट, जैसे हमने ये 300 मेगाहर्ट्ज़ का FT-NMR instrument use किया हुआ है, तो उसके लिए इंटीग्रल वैल्यू ऑलरेडी, तो यहाँ से हम प्रोटॉन का नंबर कैसे निकाल सकते हैं, वो उसका तरीका क्या है, उसका तरीका ये है कि जितने भी हमारे पास ये इंटीग्रल वैल्यूज़ हैं हमने इनको लिखा और अब हम इनको डिवाइड करेंगे सबसे स्मॉलेस्ट इंटीग्रल वैल्यू से। तो इन तीनों वैल्यूज़ में स्मॉलेस्ट वैल्यू क्या है, 1.92, तो इसलिए हम तीनों वैल्यूज़ को 1.92 से हमने डिवाइड कर दिया और जब डिवाइड किया तो हमें वैल्यू मिली ये। अब इन वैल्यू से हमें हाइड्रोजन का नंबर तो नहीं मालूम पड़ेगा क्योंकि ये सब पॉइंट में दे रखी है एक्चुअली। तो हम क्या करेंगे, इसको एक सबसे पहले हम 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे। देखो एक्चुअली क्या है, अगर हम इसका एक अप्रॉक्सीमेट वैल्यू भी देखें तो 2.39 को अगर मैं 2.5 भी लिख दूं तो 2.5 तो प्रोटॉन का नंबर नहीं हो सकता, प्रोटॉन का नंबर तो 1 2 3 4 इसी तरह से होगा, 2.5 कोई नंबर नहीं है। तो 1.46 है, इसको भी मैं 1.5 लिख सकती हूँ और इसको मैं 1 लिख सकती हूँ, ठीक है। तो इनको अगर हमें होल नंबर बनाना है या राउंड ऑफ करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, 2 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो या तो आप इनको डायरेक्ट लगभग अप्रॉक्सीमेट वैल्यू लिख के इनको ही 2 से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो आपके पास नंबर ये 5 आ जाएगा। इसको अगर आप 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो नंबर 2 आ जाएगा और इसको आप 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 3 आ जाएगा। तो डायरेक्ट चाहे तो आप इनका अप्रॉक्सीमेट लिखकर उसको 2 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, चाहे पहले आप 2 से मल्टीप्लाई कर लीजिए और फिर जो ये वैल्यूज आए इनका अप्रॉक्सीमेट कर लीजिए। 4.78 को हम 5 लिख सकते हैं, 2 को तो फिर 2 ही लिख आ जाएगा, 2.9 को लगभग लगभग हम 3 लिख सकते हैं, ये मानते हुए कि जो भी हमने ये इंटीग्रल वैल्यूज आई हैं इनमें कम से कम 10% एरर तो होगी होगी। तो ये एक एक्यूरेट वैल्यू नहीं दे रहे हैं, तो वो अप्रॉक्सीमेट वैल्यू दे रहे हैं। तो जब हमने राउंड ऑफ किया तो हमें मालूम पड़ा कि ये 5 हाइड्रोजन, तो जैसा कि हम बता ही रहे थे कि 5 हाइड्रोजन की वजह से हमें एक पीक मिल रही है और एक पीक हमें 2 हाइड्रोजन की वजह से मिल रही है जो CH2 protons थे, और एक पीक हमें 3 हाइड्रोजन की वजह से मिल रही है जो CH3 protons थे। तो कुल मिलाकर 10 प्रोटॉन्स थे, वही हमने 10 प्रोटॉन्स का निकाल के यहाँ पर नंबर ला दिया। तो ये इंटीग्रल वैल्यू अगर ऑलरेडी दी हुई है तो हम नंबर ऑफ प्रोटॉन्स भी इजीली यहाँ पर बता सकते हैं, ठीक। तो एक तरीका ये भी होता है कि इस तरह से भी आपको मॉडर्न इंस्ट्रूमेंट में ऐसा भी आपको देखने को मिल जाएगा। और एक टाइप ये भी होता है कि जहां पर आपको डायरेक्टली प्रोटॉन का नंबर ही देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हर सिग्नल के ऊपर जो है नंबर ऑफ हाइड्रोजन्स जो है लिखे हुए हैं, ये 2 हाइड्रोजन्स के लिए, ये 1 हाइड्रोजन, ये 1 हाइड्रोजन। तो कुछ स्पेक्ट्रम आपको ऐसे भी देखने को मिलेंगे। वो इंस्ट्रूमेंट के रिजोल्यूशन के ऊपर डिपेंड करता है कितना कैसा स्पेक्ट्रम आपने यूज किया है, कितनी फ्रीक्वेंसी का, ठीक है। तो ये सब कुछ था आपका peak Area या पीक या नंबर ऑफ प्रोटॉन्स। तो peak Area ratio अगर आपको दे रखा है तो आप प्रोटॉन का रेशो निकाल सकते हैं, और अगर आपको इंटीग्रल वैल्यू दे रखी है तो अब तब भी आप नंबर ऑफ प्रोटॉन कैसे निकाल सकते हैं, तो वो सब यहाँ पर कैलकुलेशन करके दी गई थी। तो बस ये आज दोनों छोटे छोटे टॉपिक्स थे जो मैंने आज खत्म किए। तो नेक्स्ट वीडियो मैं बीएससी के लिए फिर से एक बार हम एमसीक्यूज लाएंगे, और मैं फिर से बेटा बोलूँगी कि एमएससी के स्टूडेंट से भी कि आप लोग भी वो वीडियो देखेगा ताकि आपको ये पता चले कि आप कितना NMR को समझ पाएँ। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.